गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आज कल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महानता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा ठीक है तुम कल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपे अंदर आईए मैं बहुत कुशी कि आप मेरे घर आईए मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ दीदी आपने खाता कि आजकर लगबग सभी जगा कंप्यूटर का प्योग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और असान बना देता है या आप मुझे इंटरनेट की बारे में और अधिक बता सकती है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहाँ हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजिए कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्यूटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आखडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है Internet के द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे internet के कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजिए Internet के विभिनिक शेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ हैं संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्धता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन व्रतांत ओनलाइन भेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वो अन्य अध्यन सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोश, ओनलाइन उपलब्द हैं इंटरनेट हमें स्वास्थ है, वो दवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है लोग विभिन रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं कोई भी इंटरनेट का प्रयोग परिटन्स थलों के विशे में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है। इसका प्रयोग चुटियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वह हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है। इंटरनेट का प्रयोग कर ओनलाइन खरीददारी भी की जा सकती है मात्र खाते का विवरन उपलब्द कराकर आप लेंदेन कर सकते हैं आप अपने बिलों का भुकतान वबैंक संबंधी लेंदेन भी इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं सीधी, हम अपने कम्प्यूटर में इंटरनेट कैसे प्राप्ट करें? इंटरनेट जोडने के लिए हमें कुछ यंतर वह नेटवर्क सेवा प्रदाता की आवश्यक्ता होती है इंटरनेट जोडने के कुछ तरीके हैं डायल अप कनेक्शन एकिकृत Digital सेवा नेटवर्ट इंटरनेट का सीधा उपियोग Digital subscriber line Dial up connection Dial up connection इंटरनेट को जोडने के लिए telephone line का प्रयोग करता है Computer modem का प्रयोग करता है और घर की phone line को इससे जोडता है इंटरनेट का मौडम के लिए एक call की जाएगी और लिंक इंटरनेट का उप्योग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा यह इंटरनेट से जुड़ने का पहला तरीका है एकी कृत डिजिटल सेवा नेटवर्क INSDN INSDN डायल अप कनेक्शन की ही तरह है लेकिन यह डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है यह इंटरनेट वो फोन के एक ही समय उप्योग करने की अनुमती देता है इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मॉडम की आवश्यक्ता होगी INSDN सार्वजनिक टेलिफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविट्थ के डिजिटल सेवा नेटवर्क प्रसारण को सक्षम बनाता है जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है इंटरनेट कनेक्शन को डायल करने या इंटरनेट में प्रवेश करने अत्वा किसी अन्य नेटवर्क की आवश्यक्ता नहीं होती है इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थाई बैंडविट्थ की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्चित करता है केबल इंटरनेट की तरह DSL या ब्रॉडबेंड उच्चगती इंटरनेट सेवाएं प्रदान करता है DSL तक्नीक एग ही फोन लाइन पर इंटरनेट वो बाच्चीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उप्योग करने की अनुमती देता है DSL इंटरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है DSL इंटरनेट सेवाएं केवल एक छोटे भौतिक दूरी तक ही काम करते हैं और जिन इक्षेत्रों में स्थानिय टेलिफून का बुनियादी धाचा DSL तक्नीकी को सहारा नहीं देता, वहाँ काम नहीं करता है इंटरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधारभूत तत्वों का होना आवश्यक है मौडम, इंटरनेट सेवा प्रदाता और ब्राउजर मौडम एक यंत्र है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने वह भीजने की अनुमती प्रदान करता है यह यंत्र कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है इंटरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कंपनी है जो इंटरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है ब्राउजर एक सौफ्टवेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है कुछ लोकप्रिय ब्राउजर है, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी आप इंटरनेट से जुड़ने के लिए तार अत्वा बेतार तकनीक का प्रयोग कर सकते हैं कंप्यूटर जो बेतार तकनीक का समर्थन करते हैं, उनमें वाइफाई कार्ड होता है मेरे कुछ दोस्तों के पास मुबाइल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है? मुबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्त करने के लिए आपको निम्न चीजों की आवश्यक्ता होती है एक मुबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो, एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो फोन पर इंटरनेट सेवाईं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सेवा प्रदाता से खाता 2G, 3G वह 4G नेटवर्क का प्रेयोग उच्चिक्षमता दर्शाती है अर्थात तार रहित नेटवर्ग के माध्यम से उच्च दक्षता प्राप्त करने की क्षमता 2G नेटवर्ग संकीन बैंड नेटवर्ग पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं जो नाटकिये रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वा संचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं 3G तीसरी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्ग लोकप्रिय हो गया है इसने उप्योग करताओं को मोबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोक करने के योग्य बना दिया है 3G नेटवर्ग पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है 3G नेटवर्ग पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है अतह यह वाइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है 3G उन उपयोग करताओं के लिए अच्छा विकल्प है, जो हमेशा इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते है पोर जी, चौथी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क के बारे में विश्वास किया जाता है कि यह भविश्य में और बहुत सारी मूल्यवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराएगा सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पून करने वाला माना जाता है क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मूबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मोबाइल वो एंडरॉइड मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते है सावधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रेयोग पहले मैनू का चैन करें फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गोटू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें और ठीक चुने और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चैन करें सेवा से जुडने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं वाइफाई सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं सेटिंग वा कनेक्टिविटी का चैन करें फिर वाइफाई का चैन करें जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं उसका चैन करें यदि आवश्यक हो तो पासवर्ट दर्ज करें Android फोनों में इंटरनेट सेट करने के लिए सबसे पहले Android स्मार्टफोन वर टाबलेट की सेटिंग मेनू पर खिसके यह किसी Android यंतर पर एप मेनू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी नॉटिफिकेशन बार से किया जा सकता है अब सेटिंग्स मेनू में आप बेतार और नेटवर्क सेटिंग्स ढूंडे ज्यादतर यंतरों में अधिक या अधिक सेटिंग्स जो बटन उपलब्ध हों को चुने अब यदि आप बेतार और नेटवर्क सेटिंग्स पर पहुँच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड सकते हैं Mobile Internet, Wi-Fi Mobile से इंटरनेट को जोडने के लिए या तो आप नोटिफिकेशन को नीचे खीच कर Mobile Data विकल्प चुन सकते हैं अत्वा आप Wireless और Network सेटिंग्स विकल्प में More Settings विकल्प चुन सकते हैं उसके बाद Mobile Network बटन पर क्लिक करें जहां पर Mobile Data चेक बॉक्स पर चेक करेंगे जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन Mobile Internet से जुड़ जाएगा Android फोनों में भी Wi-Fi की सुविधा उपलब्ध है दी-दी, उसे किस प्रकार जुड़ेंगे? बड़े आसानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे Wi-Fi सेवाओं से जुड़ोगे Wi-Fi नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा अन्यथा आपको वह Wi-Fi नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पास्वर्ट की आवशकता हो तो उसे दर्ज करें और Connect पर क्लिक करें Mobile Broadband तक्नीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं जो Mobile Internet से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है Mobile Broadband का प्रयोग करने के लिए आपको एक Data Card और एक Data Plan के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशकता होती है आप अपना उपकरण और Data Plan प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module, SIM और SIM के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरण विक्रेता देगा प्रथम बार, Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर Right क्लिक करें, ततपस्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उपयोग करता का नाम वो पासवर्ड टाइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें, फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet संयोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification Area में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकता है क्या ये सही है दीदी? हाँ बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को लैप्टॉप से जोड सकते हो स्मार्टफोन वो लैप्टॉप को जोडने या टैथरिंग पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi होट्सपॉट में परिवर्तित हो जाता है जिसे की आपका लैप्टॉप एकसेस कर सकता है Android phone tablet को laptop से जोडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले wireless और network setting menu पर जाएं कुछ फोनों में wireless hotspot बनाने के लिए apps menu में app होते हैं अब जोडने वाले वहनिये hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प पर click करें आगे वहनिये hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और network का नाम सेट करो और अथवा password सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए wireless network को wireless network के माध्यम से अपने laptop के network से जोडे इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भाग लेंगे दिदी क्या आप जानती है कि हम इंटरनेट पर कुछ जूनते समय हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं www का अर्थ worldwide web होता है worldwide web मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि worldwide web क्या है worldwide web www worldwide web का प्रतीक है worldwide web में web उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याए web पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक web browser का उप्योग कर पहुँचा जा सकता है Telnet, FTP, Internet Jua, Internet Relay Chat, IRC और E-Mail सभी internet का अंग है लेकिन यह सब worldwide web का अंग नहीं है Hypertext Transfer Protocol एक विदी है जिसका प्रयोग web पन्नों को आपके computer को स्थानांत्रित करने में किया जाता है Hypertext के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी website के साथ संपर्क बनाए रख सकते है Worldwide Web के अंग हैं Web Server, Web Browser, Web Page, Website, Web Address Web Server एक पदती है जो internet पर अंतिम उप्योग करता तक विशेवस्तू या सेवाओं को उपलब्ध कराता है Web Servers वे computer हैं जो वेब पेजों को उपलब्ध कराते हैं प्रतेक Web Server का एक IP, पता वा डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्श करते हैं कि यह है एक Web Server जिसका डोमेन नाम Google.com को निवेदन भेज देता है Web Browser एक Software अनुप्रयोग है जिनका प्रयोग World Wide Web पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशेवस्तूं को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें Web, फोटूएं, वीडियो वा अन्य फाइलें आती हैं जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कम्प्यूटर पर चलने वाला Web Browser एक ग्रहक है, जो Web Server से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है Web Server सूचनाएं वापस Web Browser को भेज देता है, जो परिनामों को कम्प्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है, जो ब्राउजर को सहारा देते हैं Web Page वह हैं, जिनसे World Wide Web बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के द्वारा अनुवादित किये जाते हैं Web Page या तो स्थेतिक अत्वा गतिक हो सकते हैं स्थेतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशेवस्तू दर्शाते हैं गतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विशेवस्तू दर्शाते हैं ये प्रिष्ट आदश रूप से भाषा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं वेबसाइट प्रष्ठों का संकलन है एक वेब पेज एक प्रथक HTML दस्तावेज है वेबसाइट एक दूसरे से संबंधित प्रष्ठों का संकलन है सामानेत यह या तो एक ही विशय पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशय उपर होते हैं वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है उसे होम पेज कहते हैं वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें एड्रेस प्रोटोकोल, डोमेन नेम तथा फाइल पाथ होता है सामानेत इंटरनेट पर इसका प्रयोग वेब प्रष्ठ, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है वेब प्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग है जो वर्ल्ड वाइड वेब सूचनाओं को ढूंडने के लिए बनाए गए है डाउनलोड, बुक मार्क और पास्वर्ड प्रबंधन वेब प्राउजर के सामाने लक्षन है इसमें क्रियाएं जैसे स्पेलिंग चेक, सर्च इंजिन टूल बार, टाब्ड ब्राउजिंग, एडवर्टीजमेंट, फिल्टरिंग और एच्टी एमिल, एक्सेस बटन, पॉप अप और ब्लॉकिंग होती है अब हम विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर हैं इंटरनेट एक्स्प्लोरर, Firefox, Chrome, Opera, Safari इंटरनेट एक्स्प्लोरर माइक्रोसॉफ्ट द्वारा तयार किया गया और माइक्रोसॉफ्ट विंडोस के औरेंटिंग सिस्टम के सहाइक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया यह विश्व भर में सरवादिक प्रयोग होने वाला ब्राउजर है यह ब्राउजर ओनलाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वह इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउजर है किया आप अपने कम्प्यूटर पर Firefox का प्रयोग नहीं करती हैं दीदी? हाँ यह वही है जो मैं अपने कम्प्यूटर में प्रयोग कर रही हूँ गूगल क्रोम गूगल द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अति सुक्ष्म आकृती को परिश्कृत तकनीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है ओपरा सॉफ्टवेर ने 1996 में ओपरा ब्राउजर का विकास किया ओपरा अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज्यादतर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है यह तेज है और यह कीबोड कई Windows Zoom functions वह अन्य के साथ आसानी से चलता है यह Java वह Java रहित दो रूपों में मिलता है इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदश ब्राउजर है Safari ब्राउजर Apple INC द्वारा विकसित किया गया है और Mac OS X में शामिल है यह सबसे पहले जनवरी 2003 में Public Beta के नाम से जारी किया गया था यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है तीधी, अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो Start बटन पर क्लिक करो All Program पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो Browsing Window दिखेगी सामाने तर वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते हैं Title Bar, वेब पेज वेब ब्राउजर का नाम दिखाता है इसमें तीन विंडो बटन होती हैं Minimize, Restore Button या Maximize और बंद Address Bar में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें इसमें Go या Refresh और Stop बटन होता है Go बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है Refresh बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है और Stop बटन एक्स्प्लोरर द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है Address Bar के Buy और Back वो Forward बटन होते हैं ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं Menu Bar पर कई विकल्प होते हैं जैसे File, Edit, View, Favorite, Tools और Help Web Page क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं Status Bar, Website, Web Page की प्रगती या स्थिती के बारे में Waiting, Loading या Done दिखा कर बताता है Search Engine वह वेब साइटे हैं जिनका उदेश उस वेब साइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेब साइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है Google सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूंडने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खुंगते हैं मल्टी या मेटा SE का अर्थ है कि आपके E-Word को खोजने में एक से अधिक SEs लगे हैं Google और Bing इसके उदाहरन है निर्देशी का वेब साइट की डारेक्टरी का उपयोग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्द सूचना के अनुसार वर्गी कृत की जाती है याहू डारेक्टरी SE का उदाहरन है सर्च इंजन इंटरनेट पर सूचना ढूंडने के ओजार हैं सर्च इंजन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब प्राउजर का प्रयोग कर खोलना पड़ता है साधारन ता सर्च इंजन एक शब्द या शब्दों के समूह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड कहते हैं खोज का परिणाम वेब प्रिष्टों का हो सकता है चित्रों, सूचनाओं या अन्य प्रकार की फाइलों का हो सकता है इन सर्च इंजनों का व्यापक रूप से प्रयोग होता है दीदी हम इंटरनेट पर किसी चीज को खोजने के लिए सर्च इंजिन का प्रयोग किस प्रिकार करते हैं? गूगल जो की सरवादिक प्रयोग किये जाने वाला सर्च इंजिन है का प्रयोग करते हुए किसी चीज को खोजने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहला, वेब ब्राउजर को चालू करें, तब एड्रेस बार या लोकेशन बार पर यह टाइप करें https colon slash slash www.google.co.in slash मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं, तो नीचे दर्शाय गए कीवर्ड टाइप करें Schools in Rural India अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें, अत्वा एंटर बटन दबाएं दिखाए गए लिंकों की सूची देखें, जिनके साथ प्रतेक वेब साइट का संक्षिप्त विवरन भी दिखेगा सुसंगत लिंक पर क्लिक करें यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं, तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं, उसके कीवर्ड टाइप करें फिर सर्च बटन पर क्लिक करें विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हों तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाएक होने पर क्लोज बटन दबाएं अब रोहन, मैं चाहती हूँ कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो बिल्कुल, केवल यह बताईए कि क्या खोजना है ठीक है, गूगल का प्रयोग कर ग्रामीन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूँ चलो, अब हम मज़ेदार गतिविधी में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने सही है, अच्छा प्रयास सही नहीं है, रिप्या पुनह प्रयास करें सही है, अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास सही है, अच्छा प्रयास